नमस्कार दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि central bank of india ka passbook kaise nikala जाता है। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो है सेंट्रल एम पासबुक आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो टाइप करने के बाद यहाँ से आपको देखिए एक मिलियन से प्लस इसका डाउनलोड है। तो इसे आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। तो इसका लिंक जो है हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, नहीं तो आप यहाँ से प्ले स्टोर से भी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहीं से आप इसे ओपन कर सकते हैं। तो ओपन करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पे आप किसी भी भाषा में जो है अपना पासबुक निकाल सकते हैं। इंग्लिश, हिंदी हो गया, मराठी हो गया, बहुत सारे यहाँ पे आपको भाषा मिल जाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंग्लिश पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे। जो भी आपको परमिशन मांगा जा रहा है वो यहाँ पे आप अलाउ कर देंगे। पासबुक के बारे में, central bank of india के बारे में तो आप यहाँ पे एक बार रीड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको पासबुक निकालना है तो एग्री पे क्लिक करेंगे, अगर आपको नहीं निकालना है तो डिस एग्री पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हमको निकालना है तो यहाँ पे एग्री पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए यूजर आईडी CIF, यानी कि यहाँ पे जो है आपका अगर आप पासबुक निकालना चाहते हैं तो आपका CIF number ही आपका यूजर आईडी हो जाता है। अगर आपके पासबुक में CIF number नहीं है तो मैं आपको एक स्क्रीन पे नंबर दे रहा हूँ central bank of india का। तो वहाँ पे जब आप इस नंबर को कॉल लगाएंगे central bank of india में, तो वहाँ पे आपको जो है कुछ पर्सनल डिटेल आपसे पूछा जाएगा। तो पर्सनल डिटेल जो है आप कस्टमर केयर से शेयर कर सकते हैं। यहाँ पे जो है CIF number provide आपको करा दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको इंटर करना है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना CIF number जो है यहाँ पे इंटर कर देते हैं। उसके बाद रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर कर देते हैं। आप जो है प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको enter new four digit M PIN यहाँ पे आपको बनाना होगा। कोई भी चार डिजिट जो है आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। उसके बाद कंफर्मेशन के लिए वही जो आप ऊपर में दिए हैं चार डिजिट, वही आपको यहाँ पे पिन यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए देना होगा। उसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा जो कि यहाँ पे आपको इंटर करना पड़ेगा। तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे अगर ओटीपी नहीं आता है, रीजनरेट पे आप क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो है ओटीपी आ जाएगा। तो यहाँ पे ओटीपी आने के बाद जो है आप यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। ये कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो central bank of india m passbook successfully registered, please log in using new M PIN. तो यहाँ पे जो है आप ओके पे क्लिक कर देंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आप जो है पिन बनाए होंगे एम पिन, तो यहाँ पे आप वही फोर डिजिट का पा एम पिन यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद आप लॉगिन पे क्लिक कर देंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा आपको ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए अकाउंट डिटेल्स भी आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे पासबुक भी निकाल सकते हैं। उसके बाद सेटिंग है, उसके बाद प्रोफाइल है। तो यहाँ पे चलिए हम आपको दिखाते हैं पासबुक पे क्लिक। यहाँ पे पासबुक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर, ब्रांच, उसके बाद आपका फ़ोन नंबर यहाँ पे रहेगा, उसके बाद I F S C code रहेगा, उसके बाद M I R C code रहेगा, उसके बाद कंट्री यहाँ पे यानी कि पूरा आपका पर्सनल डिटेल यहाँ पे दिया रहेगा। उसके बाद नीचे में एक ऑप्शन आपको मिलेगा पासबुक का, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे पासबुक दिखा दिया जाएगा। तो आप यहाँ पे बहुत ही अच्छी तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं कौन से डेट को कितना आपके बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र किया गया है। इस वीडियो में मैं आपको बताया कि central bank of india का कैसे पासबुक निकाला जाता है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक SHARE Comment जरूर कर सकते हैं। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। अगर कुछ सवाल या सुझाव है तो आप हमें इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप बता सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे किसी एक और नए शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।